नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और अच्छे होंगे। तो दोस्तों, काफ़ी दिनों बाद मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ। आप लोगों का मुझे सहयोग चाहिए क्योंकि काफ़ी दिनों से मैंने वीडियो नहीं डाले। तो आप सभी लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी सभी वीडियो आपके नोटिफिकेशन में पहुंच सकें। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ घर की नकारात्मक ऊर्जा को कैसे दूर किया जाए। देखिए दोस्तों, घर में नकारात्मक ऊर्जा काफ़ी तरह से हमारे घर में रहती है, काफ़ी लड़ाई झगड़े होते हैं, गृह क्लेश होते हैं और घर में बीमारियों का आए दिन बने रहना होता है। तो बीमारियों को, गृह क्लेश को कैसे दूर किया जाए, घर की नकारात्मक ऊर्जा को बाहर कैसे किया जाए, तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ उपाय देने वाली हूँ, उसको आप फॉलो ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ये जानकारी सभी लोगों तक पहुँच सके। तो चलिए, पहला उपाय मैं आपको बताती हूँ क्या करना है आपको। तो दोस्तों, पहला उपाय आपको बताती हूँ, ये आपको करना है तेज़पत्ता से। जी हाँ दोस्तों, इसको बोलते हैं बे लीव्स और घर में सभी के अवेलेबल रहता है। जो तेज़ पत्ता होता है वो नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए बहुत ही सहायक होता है। तो आपको चार से पाँच तेज़ पत्ते ले लेने हैं, किसी भी बर्तन में आप ले सकते हैं या फिर आप जिसमें हवन करते हैं उसमें आपको ले लेने हैं और उसको छोटा सा एक आपको टुकड़ा रख देना है कपूर का। कपूर भी बहुत जो Negativity होती है उसको दूर करने में सहायक होता है। तो इसको आप साथ में जला दीजिएगा। और जहाँ पर आपकी Negativity लगता है, जहाँ जैसे कि बेडरूम हो गया, बेडरूम में लड़ाई झगड़े बीमारी, क्योंकि ज़्यादातर समय आपका बेडरूम में ही निकलता है, तो वहाँ पर आपको इसको चार से पाँच पत्तों को धीरे धीरे करके जला देना है। इसके धुएं से जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वो सारी निकल जाती है। आप चाहें तो थोड़े से पत्ते आप लिविंग रूम में भी जला सकते हैं। तो पहला उपाय ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों, आप ज़रूर करके देखिएगा। चलिए दूसरा उपाय आपको बताती हूँ। दूसरे उपाय में आपको करना है, आपको हवन जिसमें करते हैं वही आपको पात्र ले लेना है, चाहे तो आपका मिट्टी का पात्र हो, चाहे तो आप तांबे का पात्र या पीतल का पात्र, कोई भी पात्र आप ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको जो गौरी होती है, उपला होता है या कंडी बोलते हैं, उसको गैस पे गर्म कर लेना है। और बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है दोस्तों, ये मेरी थोड़ी सी ज़्यादा गर्म हो गई है, तो हल्का सा आपको गर्म करना है और फिर इसको पात्र में रख देना है कंडे को। और फिर इस तरह से आपको जो भीमसेनी कपूर होती है, ये देसी वाली कपूर होती है दोस्तों, और जो गोल वाली होती है वो देसी नहीं होती है और भीमसेनी नाम से आती है। तो उस कपूर को आपको ले लेना है और पीली सरसों ले लेना है। पीली सरसों हमारे जो घर की Negativity को दूर करने के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। और आपको गाय का घी लेना है। तो देखिए, आपको जो उपला है उसको गर्म कर लेना है और इस तरह से सबसे पहले उसके ऊपर गाय का घी डालना है। दो से तीन चम्मच धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा डालिएगा और इस तरह से इसमें से जो भी धुआं निकलेगा वो घर की Negativity को दूर करेगा। और आपको डालना है कपूर। कपूर के ऊपर भी थोड़ा सा घी डाल देना है।
और फिर आपको डाल देना है पीली सरसों। तो देख सकते हैं इस तरह से मैं जला रही हूँ ताकि ये कंडी अच्छे से जल जाए। और जलने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी पीली सरसों और थोड़ा सा घी डालती रहूँगी। इससे क्या होता है, आपके घर की जितनी भी negativity होती है और नकारात्मक ऊर्जा होती है वो सभी चली जाती है। आपको थोड़ी देर के लिए गेट भी खोल देना है, इससे जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होगी वो घर से बाहर चली जाएगी। और धीरे-धीरे आपको पीली सरसों डालना है। पीली सरसों इतने चमत्कारी फ़ायदे हैं दोस्तों इसके, आप यकीन नहीं मानेंगे। आप इसको ज़रूर करके देखिए। पीली सरसों से देखिए लक्ष्मी माता प्रसन्न होती हैं, घर में बरकत होती है, गृह क्लेश नहीं होते हैं, घर में सुख शांति बनी रहती है। और जो हमारे घर में बीमारियां चल रही थी तो वो भी धीरे-धीरे निकलती जाती हैं, दूर होती जाती हैं, ठीक होती जाएंगी। तो इस तरह से आपको जितनी भी नकारात्मक, क्योंकि देखिए नकारात्मक ऊर्जा कहाँ से आती है दोस्तों, बाहर से आती है। कोई घर में आता है उसकी नकारात्मक ऊर्जा होती है, कोई अच्छी तारीफ़ कर दे या जलापन होता है, आँखों की देखने से भी ये चीज़ें नकारात्मक ऊर्जा आ जाती हैं। तो दोस्तों घर में कभी ना कभी कोई ना कोई आता है तो उसकी दृष्टि भी अच्छी नहीं रहती है। तो इस तरह से किसी ने घर में तारीफ़ कर दी तो नज़र लग जाती है, हाय लग जाती है। तो ये चीज़ें जो होती हैं, पीली सरसों, कपूर, देसी घी, तो इसके धुएं से जो है जितनी भी घर की नकारात्मक ऊर्जा होती है वो जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाती है, सकारात्मक ऊर्जा घर में आ जाती है। तो इन उपाय को आप ज़रूर करके देखिएगा और आपके घर में देखिए धीरे-धीरे सुख शांति बनी रहेगी। ये कब करना है आपको ये भी मैं आपको बता दूं, ये हफ्ते में दो से तीन बार आप कर सकते हैं। देखिए शनिवार को कर सकते हैं, रविवार को कर सकते हैं। सबसे अच्छा दिन माना जाता है बुधवार और रविवार। और ये आपको कब करना है, ये आपको दोस्तों सात बजे के बाद करना है, यानी कि सात बजे भी कर सकते हैं, सूरज ढलने के बाद आपको ये करना होता है। और थोड़ा सा इसका धुआं पूरे घर में होना चाहिए, तो इससे जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वो बाहर निकल जाती है। तो चलिए दोस्तों इसी वीडियो के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी जो भी वीडियो है आपके नोटिफिकेशन में बराबर पहुंचती रहे। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।